wealthsky के न्यू इंटरेस्टिंग एक्साइटिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और बात करेंगे इस वीडियो में हम Nifty and bank Nifty option chain के बारे में, उसको समझने की कोशिश करेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे यहाँ पे कि कल मार्केट की expiry किस लेवल पे हो सकती है और अब जो वॉलेटिलिटी मार्केट में क्रिएट हो रही है, बेसिकली ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग आ रही है और नीचे से बाइंग भी आ रही है, तो इसमें हमें क्या करना चाहिए और कौन से लेवल होंगे जिस पे expiry हो सकती है, इस चीज़ को हम समझने की कोशिश करेंगे। तो जल्दी से चलते हैं ऑप्शन चेन डाटा पे, देखते हैं और समझते हैं। तो फाइनली दोस्तों मैं आ गया हूँ एनएसई की वेबसाइट पे, जहाँ पे हम Nifty and bank Nifty option chain data समझने की कोशिश कर रहे हैं और कल की expiry की तैयारी कर रहे हैं। वीडियो को एक्सप्लेन करने से पहले सभी को एक चीज़ क्लियरली बताना चाहता हूँ कि कल हम ट्रेड नहीं करेंगे। जैसा कि मैंने आपको कल ही बताया था कि ऑलरेडी मार्केट में जो मेरे टारगेट थे वो सारे अचीव हो चुके हैं। अब यहाँ पे जो टारगेट बनेंगे वो फर्दर लेवल्स क्रॉस होने के बाद ही बनेंगे, तो वो लेवल अभी क्रॉस नहीं हुए हैं, उनके ऊपर मार्केट ट्रेड नहीं किया है। तो ऐसा लगता है कि कल का जो बेसिकली मार्केट रहेगा वो थोड़ा सा वॉलेटाइल मार्केट रह सकता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे। तो इस तरीके के मार्केट में क्या होगा कि आप कोई प्रॉफिट नहीं कमा सकते हो। तो कल हम ट्रेड नहीं करेंगे। वैसे भी expiry का दिन है, ज़्यादातर टाइम expiry के दिन मैं ट्रेड अवॉइड कराता हूँ, क्योंकि ज़्यादातर लोग ऑप्शन बाइंग करके काम करते हैं और expiry के दिन ऑप्शन बाइंग करके प्रॉफिट कमाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। प्रॉफिट मिल जाता है और मिलता है तो कभी-कभार ज़बरदस्त भी मिल जाता है, लेकिन वो थोड़ा सा टफ होता है क्योंकि प्रीमियम क्या है वो तेज़ी से वॉलेटाइल ज़्यादा होते हैं, कभी एकदम से बढ़ जाएंगे कभी एकदम से घट जाएंगे, तो उसमें काफ़ी लोग फंस जाते हैं और वो फिर अपना लॉस ही बुक करते हैं। तो इसीलिए कल हम ट्रेड नहीं करेंगे, बट मार्केट को देख लेते हैं, फिर भी जो लोग ट्रेड करना चाहें तो उनके अकॉर्डिंग मार्केट कैसा रह सकता है। सबसे पहले देखिए, आज काफ़ी अच्छी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली क्योंकि एक डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट लेवल के ऊपर मार्केट खुला था और पिछले जो 4-5 दिन में मार्केट भागा है, तो आज एक एक अच्छी प्रॉफिट बुकिंग आपको देखने को मिली थी ऊपर के लेवल पे। तो देखते हैं यहाँ पे कि क्या ऑप्शन चेंज में चेंजेस आए हैं, इस चीज़ को समझते हैं। सबसे पहले ग्यारह हज़ार ग्यारह हज़ार की बात करते हैं तो 11,000 आपके लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा कल की सीरीज़ में। 37 लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है जो कि पुट साइड पे है, और वहीं 11,000 की कॉल पे सिर्फ 7 लाख का ओपन इंटरेस्ट है। इवन जो 7 लाख यहाँ पे जो कॉल राइटर्स हैं उन्होंने अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ ही करना स्टार्ट कर दिया है, यानी अपना लॉस है या जो भी उनका ब्रेक इवन प्रॉफिट जो भी है उन्होंने अपनी पोजीशन को यहाँ पे काटा है। वहीं अगर हम बात करते हैं 11,100 की, तो यहाँ पे 19 लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, क्लियरली दिख रहा है, और 6,49,000 का आज के दिन में ऐड हुआ है। वहीं अगर 11,100 की पुट की बात करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो 24,59,000 का ओपन इंटरेस्ट क्लियरली दिख रहा है। ग्यारह दो सौ की बात करते हैं तो यहाँ पे ग्यारह दो सौ पे कोई भी पुट राइटर्स नहीं है, सिर्फ फाइव लाख नाइन्टी थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट क्लियरली दिख रहा है। इसका मतलब क्या है, ग्यारह दो सौ आपके लिए कल के दिन में बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हर्डल होगा और अगर ये हर्डल पार होता है तो फिर आप समझ लीजिए जो आज का हाई हमने बनाया है उस हाई तक हम मार्केट एक्सटेंड हो सकता है। इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। ग्यारह दो सौ की कॉल पे आपको थर्टी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। इसका मतलब क्या है, देखो ग्यारह दो सौ, ग्यारह हज़ार एक सौ पचास और ग्यारह हज़ार सौ, ये तीनों लेवल पे ऑलमोस्ट देखा जाए तो मोटा मोटा आपका फोर्टी फोर लाख फिफ्टी फाइव और ऑलमोस्ट सिक्सटी सिक्सटी फाइव लाख का ओपन इंटरेस्ट है। तो अगर ग्यारह दो सौ पार करेगा Nifty तो आपको एक शॉर्ट कवरिंग मूव मिल सकता है चालीस पचास पॉइंट का। तो ये भी आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर कोई ग्यारह दो सौ की कॉल राइट कर रहा है तो उसका Stoploss ये मान के चलिए कि ग्यारह हज़ार ग्यारह दो सौ की कोई कॉल राइट कर रहा है तो अगर ग्यारह दो सौ के ऊपर Nifty ट्रेड करने लग जाए तो वो अपनी पोजीशन को स्क्वायर ऑफ कर दे, हो सकता है कोई बड़ा मूवमेंट बन जाए। अगर यहाँ पे हम चार्ट पे समझने की कोशिश करें Nifty कैसा दिख रहा है तो इस चीज़ को क्लियरली देख लेते हैं। करंटली ये Nifty का चार्ट है, सेम चार्ट है जो मैंने आपको कल बताया था। कल हमने ये यहाँ पे है ऑलमोस्ट डे हाई पे क्लोजिंग दिया था। आज हम इस बारह ग्यारह हज़ार दो सौ के ऊपर खुले थे, ग्यारह हज़ार दो सौ बत्तीस का हाई था, लेकिन पहली ही कैंडल में हम सीधे सीधे नीचे आ गए, क्योंकि आप देख रहे हो कि यहाँ पे आप ये वन मिनट का चार्ट है, ठीक है। ये देखो आप पहली कैंडल में ही आप सीधा सीधा ग्यारह दो सौ के नीचे आ गए थे। तो इट इंडिकेट कि कितना इम्पोर्टेंट लेवल था ग्यारह दो सौ का। आज हमने उसको गैप अप में तोड़ा, लेकिन गैप अप में हम उसको तोड़ने में कामयाब नहीं हो पाए। तो इसलिए आप ये समझ लीजिए ये जो लेवल रहेगा आपके लिए ग्यारह हज़ार एक सौ नब्बे का, बहुत ही इम्पोर्टेंट स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल रहेगा। जब तक हम ग्यारह हज़ार एक सौ नब्बे और ग्यारह हज़ार दो सौ को पार करके उसके ऊपर ट्रेड ना करने लगें, और ट्रेड करने का मतलब भी समझ लीजिए दस से पंद्रह मिनट तक हम उसके ऊपर ट्रेड करें, तभी आप एक नए जोन की तैयारी करोगे जिसमें कि आपका जो टारगेट होगा वो ग्यारह पाँच सौ का होगा। सिंपल सी चीज़ है, ग्यारह दो सौ के ऊपर अगर आप क्लोज होते हो और टिकते हो तो तीन सौ पॉइंट की फर्दर रैली होगी। ये आगे आने वाले फ्यूचर का प्लान मैं आपको पहले से ही बता रहा हूँ। अगर हम आज के लो के नीचे जाते हैं कल, तो कल फिर हम ग्यारह हज़ार और दस हज़ार नौ सौ पचास तक जा सकते हैं। फिलहाल ग्यारह हज़ार ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, यानी ग्यारह हज़ार तीस तक हम गिर सकते हैं। इस चीज़ को भी आप इसके लिए भी प्रिपेयर रहिएगा। अगर हम Bank Nifty की बात करें तो Bank Nifty सेम जो कल का मैंने आपको चैनल बनाया था उसी चैनल के अंदर ट्रेड करता हुआ दिखाई दिया है। आज के दिन भी इसने जो सपोर्ट था कल का जो कंसोलिडेशन का उसको नहीं ब्रेक किया था Bank Nifty. इट इंडिकेट कि Bank Nifty स्ट्रॉन्ग है Nifty से, तो Bank Nifty में हो सकता है आपको थोड़ा सा और मोमेंटम ऊपर की तरफ मिल जाए तेईस हज़ार सौ, तेईस हज़ार एक सौ पचास तक का। तो फिलहाल कल का दिन थोड़ा सा वॉलेटाइल रह सकता है। कल जो रेंज होगी वो मार्केट की करीब करीब बाईस छः सौ से लेकर तेईस हज़ार के बीच में रह सकती है यहाँ पे। तो ऊपर के लेवल पे तेईस हज़ार अस्सी के लेवल पे आप सावधान रहिए, वहाँ पे आपको बेसिकली शार्प प्रॉफिट बुकिंग ही देखने को मिलेगी, तो ऊपर खरीदने की कोशिश बिल्कुल मत करिएगा। नीचे जब तक हम बाईस हज़ार छः सौ के नीचे ट्रेड नहीं करते तब तक आप शॉर्ट मत करिएगा। बाईस हज़ार छः सौ के नीचे अगर Bank Nifty जाता है तो आपके लिए सौ पॉइंट की जगह बचती है, सौ से डेढ़ सौ पॉइंट की, उसके लिए आप शॉर्ट कर सकते हैं यहाँ पे। और सेम चीज़ है, मेरा लॉजिक क्लियर है कि जब लेवल्स हमें क्लियरली नहीं हो पता होते, मार्केट का मोमेंटम हमें क्लियरली नहीं पता होता, तो अब क्योंकि हमारे ऑलरेडी सारे टारगेट अचीव हो चुके हैं तो अब हमें नहीं पता मार्केट किस साइड जाने की कोशिश करेगा। हो सकता है ऊपर से प्रॉफिट बुकिंग दिखा दे, हो सकता है नीचे से दोबारा से बाइंग होके ऊपर चला जाए। तो जब एक क्लियर व्यू नहीं बनता तो हम ट्रेड नहीं करते हैं। और ऑलरेडी पिछले पाँच छः दिन में कंटिन्यूसली तेज़ी हमने करी है, तो इसीलिए कल का दिन रेस्ट का दिन है, इंजॉय करिए आराम से, कल को अवॉइड करिए। जब नए लेवल टूटेंगे यानी तेईस हज़ार के ऊपर Bank Nifty ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तब हम तेज़ी करेंगे तेईस छः सौ के लिए, तेईस पाँच सौ, तेईस छः सौ के लिए। और बैंक सेम चीज़ Nifty जब ग्यारह दो सौ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट करेगा तब हम तीन सौ पॉइंट की फर्दर तेज़ी के लिए हम लॉन्ग उसमें बनाने की कोशिश करेंगे। बट फिलहाल कल का ट्रेडिंग सेशन और फ्राइडे का ट्रेडिंग सेशन दोनों अवॉइड है। अगर करेंटली डाउ फ्यूचर की बात करें तो देखो ये भी यहाँ पे कंसोलिडेशन दिखा रहा है। आज के दिन में आप ये भी काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल था, छब्बीस आठ सौ, फिर छब्बीस पाँच सौ, फिर अभी पचास पॉइंट नीचे कामकाज कर रहा है। तो कहीं ना कहीं डाउ भी कंसोलिडेट कर रहा है, तो हम भी हो सकता है साइडवेज चले जाएं अगले चार से पाँच ट्रेडिंग सेशन में। फिर हो सकता है कोई प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिले और फिर दोबारा से जब रिवर्सल आएगा तो उसमें हम अपनी नई पोजीशन बनाने की कोशिश करेंगे। तो इस चीज़ को आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर हम Bank Nifty के ऑप्शन चेन में देखें तो वहाँ पे हमें क्लियरली कुछ इंडिकेशन मिलेंगे, तो उनको समझ लेते हैं। सबसे पहले देखते हैं, देखो बाईस छः बाईस पाँच सौ पे आपको क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है सात लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, जो कि इंपॉर्टेंट सपोर्ट का काम करेगा। एक चीज़ यहाँ पे ये चीज़ भी देख लीजिए कि बाईस पाँच सौ, छः सौ, सात सौ इन लेवल पे जो पुट राइटिंग है काफ़ी एक ठीक ठाक सी डिसेंट सी पुट राइटिंग है। और यहाँ पे जो कॉल राइटिंग है वहाँ पे देखो आप ओपन इंटरेस्ट घटता हुआ दिखाई दे रहा है। सिर्फ बाईस आठ सौ का लेवल जो होगा वो थोड़ा सा यहाँ पे कह सकते हो ये एक लेवल है जिसके आसपास Bank Nifty कल बहुत ज़्यादा कह सकते हो आप हर्डल सा फेस करेगा, क्योंकि ऊपर जाता है ऊपर से सेलिंग आएगी, नीचे जाएगा तो बाइंग आएगी, क्योंकि लगभग बाईस आठ सौ पे पुट राइटर और कॉल राइटर लगभग बराबर से दिख रहे हैं। तेईस हज़ार पे आपको क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है कि six lakh eighty five thousand का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है, लेकिन यहाँ पे भी आप देख रहे हो कि यहाँ पे भी ये थोड़ी सी यहाँ पे कॉल राइटर ने अपनी पोजीशन हल्की करी है। यहाँ पे क्यों हल्की करी है? क्योंकि आज भी Bank Nifty ने जो क्लोजिंग दिखाई है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग ही दिखाई है कंपेयर टू Nifty. तो हो सकता है कल Bank Nifty तेईस हज़ार के पास तक दोबारा जाने की कोशिश करे, तो इसीलिए यहाँ पे ये पोजीशन हल्की हुई है। वहीं तेईस हज़ार की अगर पुट में बात करते हैं तो दो लाख का ओपन इंटरेस्ट है, तो अगर ऊपर की तरफ अगर तेईस हज़ार निकलने की कोशिश करता है तो हो सकता है यहाँ पे तेईस हज़ार के आसपास ही कहीं expiry हो जाए, तो इस चीज़ के लिए भी आप तैयार रहिएगा। तो I hope दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।